गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे ICICI Bank के बारे में। इसके 2021 के रिक्रूटमेंट के बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ऑल पे सिलेक्ट कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ वन बाय वन। अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो उसको जरूर ज्वाइन करिए, मैं उसमें सारे वीडियोस के लिंक शेयर करता हूँ। और अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। तो अब हम बात करते हैं ICICI Bank के बारे में। काफ़ी लोगों को कुछ टाइम से या कुछ हफ्ते पहले बहुत सारे मेल आ रहे हैं अलग-अलग चीज़ों के लिए। जैसे कि सबसे पहला पोस्ट हो गया आपका वैल्यू बैंकर। इसके लिए काफ़ी लोगों को मेल आ गया है कि वो शॉर्ट लिस्टेड हो गए हैं वैल्यू बैंकर प्रोग्राम के लिए, मतलब वैल्यू बैंकर पोजीशन के लिए, पोस्ट के लिए। ठीक है, अगर आपने सुना होगा N I I T value banker program ICICI bank, okay, अगर आपने उसके लिए अप्लाई किया था तो अगर आपको ये मेल आया है तो वो अलग चीज़ है। ठीक है, लेकिन अगर आपने उसको अप्लाई नहीं किया है फिर भी आपको इस तरीके का मेल आया कि आप वैल्यू बैंकर पोजीशन के लिए शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं। ठीक है, तो ये वीडियो जरूर देखिए। और काफ़ी लोगों ने प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए ही अप्लाई किया है, लेकिन उनको इस तरीके के मेल आ रहे हैं। कुछ लोगों को तो आ रहा है कि रिटेल ग्रुप में वो लोग शॉर्ट लिस्टेड हो गए हैं ICICI Bank के। ओके, तो इस तरीके के जो मैसेज आ रहे हैं या मेल आ रहे हैं उन्हीं के सॉल्यूशन या उन्हीं के रिप्लाई के लिए मैं आपके लिए ये वीडियो लेके आया हूँ। तो अब हम बात करते हैं वैल्यू बैंकर और प्रोबेशनरी ऑफिसर प्रोग्राम के बारे में। देखिए, काफ़ी लोगों ने 51 बैच के लिए अप्लाई किया था, ओके, वो रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, उनका जीडीपीआई हो चुका है। ठीक है, तो काफ़ी लोगों को मेल आ रहे हैं उनके शॉर्ट लिस्टिंग के लिए वैल्यू बैंकर और अदर दूसरे डिपार्टमेंट के लिए। देखिए, पीओ प्रोग्राम ही है लेकिन अलग-अलग डिपार्टमेंट है, तो उसके बेस पे आपको मेल आ रहे हैं। ओके, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सारे के सारे जो पोजीशन है वो same to same as a PO है। ठीक है, पीओ प्रोग्राम के ही वो सारे पोजीशन है। ठीक है फ्रेंड, तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि आपका डिपार्टमेंट दूसरा होगा या कुछ होगा, सेल्स होगा, रिटेल होगा, ईटीसी, ये सब कुछ नहीं है। सारे के सारे सेम लेवल सेम पोजीशन, मतलब पीओ प्रोग्राम ही है, इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। और अभी आपको कुछ भी नहीं करना है जब तक आपका फाइनल रिजल्ट नहीं आता है। ठीक है, अभी जो होना था हो चुका है। जिनको अगर बोल रहा है कि डॉक्यूमेंट अपलोड करो तो अपलोड कर दीजिए। अगर आप अपलोड कर चुके हैं ऑलरेडी तो फिर से अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो अभी आपको कोई भी मेल का कुछ भी रिप्लाई नहीं करना है अगर ज़रूरी ना हो। ओके, अगर आपका ज़रूरी है तो ज़रूर से रिप्लाई करिएगा, फिलअप कर दीजिएगा फॉर्म, जो भी सर्वे आता है उसको फिलअप कर दीजिएगा। लेकिन अभी आपको सिर्फ वेट करना है अपने फाइनल रिजल्ट के बारे में, जो भी 51 बैच वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का मेल आ रहा होगा आपको, retail banking group ICICI bank. Okay, ये कुछ नहीं है, सिंपल सा आपका जो ICICI Bank PO program है उसी के रिलेटेड ही आपसे मेल आ रहे हैं, आपसे डॉक्यूमेंट वगैरह चीज़ें मांग रहे हैं बस अपलोड करने के लिए। ठीक है, आपको ओनली वेट करना है अपने फाइनल रिजल्ट का, ठीक है। अभी आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, इधर उधर कुछ भी फील मत करिएगा अभी, ठीक है। काफ़ी लोग बोल रहे थे मेरा सिलेक्शन हो गया, ये हो गया, दुनिया भर का, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। जब तक फाइनल रिजल्ट नहीं आता वेट करिए। दूसरा चीज़, एच डी एफ सी बैंक का जो फ्यूचर बैंकर्स प्रोग्राम है उसका अगर आपने एग्ज़ाम दिया है, ऑनलाइन टेस्ट, ऑनलाइन इंटरव्यू अगर आपने दिया है, आप रिजल्ट का वेट कर रहे होंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे एक व्यूअर है, उनका जो है सिलेक्शन हो चुका है। उनको 20 फरवरी 2021, ठीक है, 20 फरवरी 2021 को उनका प्रोग्राम स्टार्ट होने वाला है, उनकी क्लासेस स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। तो 20 फरवरी 2021 तक वो एडमिशन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कल ही का ये मेल उनको आया हुआ है, प्लीज़ आप चेक करिएगा अगर आपने इसका टेस्ट या इंटरव्यू दिया है तो, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस वीडियो में मैंने काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर कर दिया है। आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.